जय श्री कृष्णा, राधे राधे। वेलकम बैक टू माय चैनल, जहां हम बातें करते हैं लड्डू गोपाल के भोग, वस्त्र और श्रृंगार के बारे में, पूजा पाठ से रिलेटेड। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। ठाकुर जी की कृपा आप सब पर यूँ ही बनी रहे और आप सब यूँ ही हंसते मुस्कुराते रहें। तो चलिए फ्रेंड, न्यू वीडियो की तरफ हम चलते हैं। तो मैं आपको बताती हूँ, आज वीडियो लेकर आई हूँ चतुर्मास के बारे में। तो मैं आपको बता देती हूँ कि चतुर्मास कब से प्रारंभ हो रहा है। तो पहले आप जान लीजिए कि चतुर्मास है क्या, चतुर्मास की विशेषता क्या है, तो ये सब मैं आपको इसी वीडियो में बता दूंगी। तो चलिए, हिंदू धर्म में चार विशेष महीने होते हैं जिनमें उपवास, जप, तप, दान का विशेष महत्व होता है। वो चार महीने हैं सावन, भादो और आषाढ़, कार्तिक। देवशयनी एकादशी से शुरुआत होती है और कार्तिक की देव उठानी एकादशी तक चलती है। इस समय श्री हरि विष्णु योग निंद्रा में लीन रहते हैं, इसीलिए किसी भी शुभ कार्य को करने की मनाही रहती है। चतुर्मास आप समझ गए होंगे चतुर्मास क्या है, चार महीने विशेष क्यों हैं। इस अवधि में आषाढ़ के महीने में भगवान विष्णु ने बावन रूप का अवतार लिया था और राजा बलि से तीन पग से सारी सृष्टि दान में ले ली थी। उन्होंने राजा बलि को उनके पाताल लोक की रक्षा करने का वचन दिया था। फलस्वरूप श्री हरि विष्णु अपने समस्त रूपों से राजा बलि की पहरेदारी करते थे। इस अवस्था में कहा जाता है कि भगवान विष्णु निंद्रा में चले गए, चले जाते हैं। इस प्रकार चतुर्मास जो है 20 जुलाई से शुरू हो रहा है। तो अब विशेष क्या है मैं आपको बता देती हूँ। हर साल की तरह इस साल नहीं, हर साल कभी भी देखेंगे तो हर साल देवशयनी एकादशी से चतुर्मास प्रारंभ हो जाते हैं और देव उठानी एकादशी तक चलते हैं। तो इस बार 20 जुलाई से शुरू हो रहा है चतुर्मास। दिन है मंगलवार, 20 जुलाई दिन मंगलवार 2021। तो इस दिन आप एकादशी की पूजा करके चतुर्मास के व्रतों का जो व्रत करना चाहते हैं नियम से, जप से, तप से संकल्प ले सकते हैं, व्रत की शुरुआत कर सकते हैं। इन चार महीनों में विशेष लाभ होता है चतुर्मास की पूजा का, दान का, जप का, हवन का, भजन का, कीर्तन का और नियमों का। इन चतुर्मास में जो व्यक्ति नियमों का नियम के साथ व्रतों का पालन करता है, आप समझिए समस्त प्रकार के कष्ट दूर होते हैं, हर प्रकार की मनोकामना पूर्ण होती है। विवाहित, अविवाहित, स्त्री पुरुष, लड़की लड़के, बच्चे सब यह व्रत कर सकते हैं। लेकिन याद रखें कि चतुर्मास व्रत के कुछ नियम होते हैं, इन नियमों को कर सकते हैं तो ही व्रत करें, नहीं तो कोई आवश्यकता नहीं है। इस महीने में आप जप तप कर सकते हैं, करते रहें, उतना भी काफ़ी है। तो चलिए अगली वीडियो में मैं आपको बता दूंगी कि कैसे व्रत करना है, क्या करना है। इन चार महीनों में शिवजी भगवान सृष्टि का कार्यभार अपने हाथ में लेते हैं, इसीलिए सावन से ही शुरुआत होती है। तो विशेष चीज़ें हैं, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगी किन चीज़ों से पूजा करनी चाहिए, क्या विशेष नियम है, क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, किन नियमों का पालन कर सकते हैं, चतुर्मास की दैनिक पूजा क्या है, तो मैं इस सब पर वीडियो अपलोड कर दूंगी। तो चलिए मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। और अगर आपको ये चतुर्मास की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन अवश्य प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो समय से आप तक पहुंचती रहे। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।